Hello students, welcome to Angreji ki patshala. और आज हम कर रहे हैं Class9th का चैप्टर नंबर 1 और उसका थर्ड कॉम्प्रिहेंशन पैसेज। इस कॉम्प्रिहेंशन पैसेज में लेखक हमें क्या कहना चाहता है, आइए देखते हैं कि हम एक चैप्टर पढ़ रहे थे जिसमें मार्गी थी और टॉमी था। टॉमी को एक बुक मिलती है पुराने ज़माने की और वो उसमें पेज पलट पलट कर देखता है कि किस प्रकार से अक्षर जो हैं लिखे गए हैं या छापे गए हैं। और फिर जब मार्गी पूछती है कि ये पुस्तक किसके बारे में है, तो टॉमी जवाब देता है कि ये किसी स्कूल की कहानी है। अब स्कूल मार्गी ने कभी देखा ही नहीं था, तो वो बहुत अजीब सा व्यवहार करती है, बड़ा उदास होती है। मार्गी वाज स्कॉर्नफुल। स्कूल कहती है कि school, what is there to write about school? School में ऐसा क्या है जिसके ऊपर पुस्तक लिखी गई है? I hate school, मुझे स्कूल बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मार्गी ऑलवेज हेटेड स्कूल, शुरू से ही वो हेट करती थी स्कूल को। बट now अभी कुछ ऐसी घटना हुई थी जिसके कारण से she hated it more than ever, पहले से भी ज़्यादा घृणा वो स्कूल से करने लग गई थी। क्या होता है कि स्कूल तो उनका नकली था ही, टीवी पर स्कूल होता था, उनका टीचर भी नकली होता था, रोबोट का होता था या मशीन का होता था। तो जो वो मशीन का अध्यापक था, the mechanical teacher, term use की गई है, मशीन से बना है मैकेनिकल, और teacher had been giving her test after test, एक टेस्ट दे दिया फिर दूसरा टेस्ट दे दिया, बार बार टेस्ट दे रहा था, किसमें? ज्योग्राफी में, भूगोल विषय में। And she had been doing worse after worse, और वो हर टेस्ट में फेल और फिर फेल। फेल होती तो टीचर दूसरा टेस्ट दे देता, वो दूसरे में फेल हो जाती तो टीचर तीसरा टेस्ट दे देता, फिर वो तीसरे में भी। वर्स का मतलब बुरा, बैड वर्स वर्स्ट, तीन डिग्रीज होती हैं। पहली डिग्री बैड बुरा, उससे ज़्यादा बुरा हो तो सेकंड डिग्री वर्स, और इसके ई हटाकर अगर हम टी कर दें तो वो तीसरी डिग्री बन जाती है वर्स्ट। और ये डिग्रीज होती हैं विशेषणों की, जिसे हम हिंदी में विशेषण कहते हैं, संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, और इंग्लिश में हम इनको एडजेक्टिव्स बोलते हैं, A D J E C T I V E, ए डी साइलेंट है यहाँ, एडजेक्टिव इसको बोला जाता है। तो उसकी सेकंड डिग्री का यूज़ किया गया है कि बार बार वो जो है टेस्ट में बुरा प्रदर्शन कर रही थी। दूसरी देखने वाली बात यहाँ पे है, हैड बीन का यूज़ किया गया है और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी। तो ये जो पैसेज है इसमें राइटर किस टेंस में बात कर रहा है ये भी देखने लायक है। हैड जमा बीन जमा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी। हैड जो यूज होता है वो होता है परफेक्ट के लिए और साथ में ही आईएनजी यूज होता है कॉन्टिन्यूअस के लिए। तो ये परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस बन जाता है और हैड क्योंकि पास्ट में होता है तो it becomes past perfect continuous tense, PPCT। तो इस टेंस का भी राइटर ने यहाँ बार बार यूज किया है, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में ये यूज किया है। अब क्या होता है, हैड बीन डूइंग में भी वही है, हैड जमा बीन जमा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी, ये भी PPCT, past perfect continuous tense बन जाता है। अब आगे देखते हैं लेसन में क्या होता है। अनटिल, जब तक कि, her mother, till, T I double L, इसमें डबल एल होता है, टिल होता है किसी भी टाइम को दिखाने के लिए कि वहां तक, वहां तक, और अनटिल मतलब एक एल कट जाएगा, आगे यू एन प्रीफिक्स बोलते हैं, पहले लगने वाली चीज को प्रीफिक्स और बाद में लगने वाली को पोस्ट फिक्स या सफिक्स। तो क्या कहते हैं, अनटिल, जब तक के, इस टाइम तक, जब तक के हर मदर, उसकी माँ ने घबराकर अपना सिर ना पकड़ लिया हो। वो अपना सिर पकड़ लेती है, क्यों पकड़ लेती है? शेक मैंने हिलाना, shake shook shaken third form है, तो यहाँ पर आईएनजी नहीं है, तो यहाँ पे सिंपल पास्ट, और सिंपल पास्ट में भी सेकंड फॉर्म है तो पास्ट परफेक्ट। अगर सेकंड फॉर्म होती तो सिंपल पास्ट, और अगर हैड और थर्ड फॉर्म है तो पास्ट परफेक्ट टेंस का यहाँ यूज किया गया है। और वैसे भी सारी कहानी जो है वो पास्ट टेंस में ही अक्सर यूज की जाती है। उसने अपना सिर पकड़ लिया सोरोफुली, बड़ी ही उदास होकर, and sent for the county inspector. पूरे शहर में जो सारे इन कंप्यूटर्स को ठीक करता था काउंटी इंस्पेक्टर, उसको उसने फ़ोन करके बुला लिया कि कहीं ना कहीं कोई गड़बड़ है। तो आइए कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चंस देखते हैं। पहला क्वेश्चन वही बनता है, what is the name of the chapter. जैसे हमने शुरू में बात की थी कि ये जो चैप्टर है उसका नाम है the fun they had. Fun क्यों? क्योंकि वो एक पुस्तक पढ़ते हैं जिसमें पुराने ज़माने की बातें करते हैं तो बड़ा आनंद लेते हैं। सेकंड क्वेश्चन बनता है what is the name of the writer ये भी ऐसे ही क्वेश्चन में से बन जाएगा। The name of the writer is Isaac Asimov जैसा कि हम कल से पढ़ रहे हैं, इजाक असीमोव के द्वारा ये लिखा गया। बहुत ही अच्छा चैप्टर है। फ्यूचर के बारे में बताया गया तो हम इसको फ्यूचरिस्टिक स्टोरी भी कह सकते हैं। फ्यूचर, उसके बाद लास्ट की ई काट के I S T I C futuristic story बन जाता है। How were question number three देखते हैं। What had been done by the mechanical teacher mechanical teacher ने क्या किया था? तो आपको अगर ध्यान हो तो ऊपर लाइन आई थी, वहीं से यूँ कहीं उठा दें। The mechanical teacher had been giving जो हमने अभी बात की थी, her test after test. Next question देखिए। What was Margie's opinion about school school के बारे में ओपिनियन उनकी ऊपर पैसेज में दी गई है, वहीं से उठाना है। मार्गी और स्कूल दोनों एक ही लाइन में है। Margie hated school but now she hated it more than ever और इसका आंसर अगले क्वेश्चन में है। पहले से ज़्यादा घृणा क्यों करती थी? क्योंकि मार्गी के जो रिस्पॉन्स थे वर वर्स आफ्टर वर्स बहुत गंदे थे। क्वेश्चन है how were Margie's responses तो मार्गीज रिस्पॉन्सेज वर ये तीन अक्षर क्वेश्चन में से उठा लिए हैं और उसके बाद आंसर ऊपर से ले लिया है वर्स आफ्टर वर्स बहुत ज़्यादा खराब। क्वेश्चन नंबर छः why was the county inspector called for county inspector को क्यों बुलाया गया? काउंटी इंस्पेक्टर पूरा भी आप लिख सकते हैं, इसकी जगह सर्वनाम ही प्रोनाउन का यूज़ भी कर सकते हैं, प्रोनाउन ही आ जाएगा, या यूँ कहीं उठा लें the county inspector was called to check the mechanical teacher कि इस मैकेनिकल टीचर में क्या कमी आ गई है, उसको देखने के लिए वो काउंटी इंस्पेक्टर को बुलाते हैं। That is all for today और तीन पैसेज हमारे हो गए हैं। आप सभी इंग्लिश की एक अपनी कॉपी लगा के उसमें सारे पैसेज लिख लेंगे तो आपके पास ये मटेरियल हमेशा के लिए रह जाएगा और आप रिवाइज भी कर सकते हैं। और जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है, वो इसके नीचे लाइक का बटन टच कर दें, उसके बाद सब्सक्राइब को टच कर दें। एक घंटी आएगी, बेल आइकन, मंदिर की घंटी की तरह की ऐसी, उसको भी आप टच कर देंगे तो फिर आपके पास सारे के सारे वीडियो जो हैं उनका मैसेज अपने आप आ जाएगा। That is all for today. Thank you, thank you very much.